अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ हीना। आज हम सिंपल Akka Masur की दाल देखने वाले हैं, बनाने वाले हैं। रेस्टोरेंट स्टाइल में या फिर ढाबे स्टाइल में जो भी हम दाल खाते हैं Akka Masur की, वो हम बाद में सीखेंगे। फ़िलहाल में हम थोड़ा सा इजी तरीके से सीखेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से बनाया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर बार की तरह यहाँ पे मैंने एक चाय के वाले कप का ही मेजरमेंट लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक कप Akka Masur लिया है। Akka Masur इस तरह से होता है। अब दाल को अच्छे से साफ़ करके धोकर लेना है। तो देखिए दाल को मैंने धोकर ना इसे कुकर में ले लिया है। अब उसमें मैं डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और साथ में यहाँ पे मैं ले रही हूँ बारीक कट करके एक टमाटर। अब उसे भी डालेंगे और यहाँ पे मैं पाव चम्मच हल्दी ले रही हूँ, साथ ही में पाव चम्मच नमक है, अगर ज़रूरत होगी तो आगे इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पे स्वादानुसार या फिर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ में यहाँ पे मैं एक गिलास पानी ले रही हूँ। हमारी दाल और बाकी सारी चीज़ें इस तरह से डूबनी चाहिए, इतना हमें पानी लेना है और ऊपर एक इंच के ऊपर पानी रहना चाहिए। अब इसे ना दो सीटियाँ लेंगे। तो देखिए दो सीटियों के बाद दाल इस तरह से गल चुकी है। तो हमें ज़्यादा गला कर नहीं लेना है, बस दो सीटियों में आराम से गल जाएंगी। तो अब ना इसे विस्क की मदद से या फिर दाल घोटने की मदद से ना हमें इसे मिक्स करके लेना है। थोड़ा सा घोट कर लेना है, ज़्यादा नहीं, नहीं तो ये पूरी तरह से मिक्स हो जाएगी, फाइन बन जाएगा। तो उस तरह से नहीं लेना है हमें, बस थोड़ा सा ये दाल दरदरी सी दिखनी चाहिए हमें। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप सिंपल भी इसे मेरे तरीके से बनाओगे ना तो बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो देखिए इस तरह से दिखनी चाहिए ये। आप ना यहाँ पे मैं कुछ लहसुन के कलियाँ लेकर ना उसे कूट कर लिया है थोड़ा सा। अब मैं दूसरे पतीले में गैस ऑन करके यहाँ पे मैं एक चम्मच तेल ले रही हूँ। तेल जैसे ही गर्म होता है अब उसमें हम डालेंगे लहसुन की कुछ कलियाँ और लो फ्लेम पे ही प्रोसेस करनी है। और लहसुन का थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद यहाँ पे थोड़ी कुछ कड़ी पत्ते डालेंगे, साथ ही यहाँ पे आधा चम्मच जीरा डालेंगे। ज़्यादा जलाना नहीं है हमें, बस थोड़ा सा कलर चेंज करना है इस तरह से। उसके बाद जो हमने गला कर दाल ली है, Akka Masur लिया है, वो डालेंगे। धीरे धीरे करके डालना है। अब दाल को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको यहाँ पे ज़रूरत होगी तो आप लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कर सकते हैं, नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो डाला है वो परफेक्ट है, इसलिए बाकी चीज़ों का मैं इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो अब ना इसे बॉईल आने तक हम पकाएंगे दो से तीन मिनट तक। तो देखिए इसे अच्छे से बॉईल भी आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। तो है ना बहुत ही सिंपल। तो इस तरह से हम सिंपल Akka Masur दाल बनाकर घर पर चावल रोटी के साथ आराम से खा सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।